नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, जैसा कि हमने पिछले पिछले दस दिनों से एक रेंज बनाई हुई थी, लगभग आठ दस दिनों से ये रेंज हमारी बनी हुई थी। हमने कहा था, हमने एनालाइज करा था कि मार्केट जब इस डोजी कैंडल के या इनडिसीजन कैंडल के ऊपर या लोअर साइड में निकलेगी तो हमें अच्छी खासी रैली देखने के लिए मिल सकती है। अब मार्केट ने जैसे ही हमारे 222 वाले लेवल को क्रॉस करा तो मार्केट कहाँ जाती है? सीधी चवालीस हज़ार नौ सौ पचास के आसपास। अब मार्केट ने वापस आके उसी लेवल के आसपास क्लोज कर दिया है। अब ऐसा सेटअप दोस्तों कई पीछे बने हुए हैं, मैं उनका भी दिखाऊंगा। अब मार्केट ने वापस आके जो ये रेंज हमारी बनी हुई थी, इसी रेंज के अपर साइड में आके अपने आप को फिर से क्लोज कर दिया है। अब मंडे के सेशन में देखना यह है कि मार्केट अगर, सॉरी मैं हटा देता हूँ पहले, मार्केट अगर ये जो ग्रीन कैंडल है, अब हमारे लिए ये ग्रीन कैंडल मेन हो गई है। अगर मार्केट इस ग्रीन कैंडल के नीचे सस्टेन करता है तो इसका मतलब है कि हमारा ब्रेकआउट जो हुआ था इस रेंज का वो फेल हो चुका है। अभी भी थोड़ी पॉसिबिलिटी है कि मार्केट यहाँ से सपोर्ट लेके हो सकता है इस रेंज का जो ये रेजिस्टेंस पॉइंट था यहाँ पे मार्केट इसको टेस्ट करने के लिए आया है और मंडे ट्यूसडे में फिर यहाँ से ऊपर की तरफ निकलता हुआ दिखाई दे। ऐसे चांसेस पहले भी कई बार बने हैं। मैं चलिए पहले वो दिखा देता हूँ आपको, फिर हम मंडे के लिए ट्रेड के लिए एनालाइज करेंगे कि मंडे को हम कहाँ ट्रेड देख सकते हैं। ये देखिए, ये एक रेंज बनी लोअर साइड की। मैंने यहाँ भी यही बताया था कि मार्केट जब इस ग्रीन जब इस ग्रीन कैंडल से नीचे निकलेगी तो अच्छी खासी रैली हमें देखने के लिए मिल सकती है। अब देखिए मार्केट यहाँ कंसोलिडेट करता है, पहले यहाँ मार्केट ने कंसोलिडेट करा, यहाँ से निकला, वापस फिर इस लेवल को टेस्ट करने के लिए आया, उसके बाद फिर नीचे दंदन आता हुआ आ गया। ऐसे ही मैं पीछे एक लेवल दिखाता हूँ, ये क्लियर कर देता हूँ। ऐसे दोस्तों बहुत से लेवल हैं जो मार्केट जो रजिस्टेंस या सपोर्ट पे जिस जिस रजिस्टेंस या सपोर्टर के बीच में घूमता रहता है, जब वहाँ से ऊपर की साइड में या नीचे की साइड में निकलता है तो एक बार उस लेवल को ज़रूर टेस्ट करने के लिए आता है। दूसरा लेवल ये देखिए, ये एक रेंज बनी थी, ये देखिए ये रेंज बनी, मार्केट पहले यहाँ कंसोलिडेट करता है काफ़ी टाइम तक, फिर यहाँ जैसे ही निकलता है वापस इसके गैप अप खुलता है, वापस इसी लेवल पे आके अपना सपोर्ट लेता है, फिर ऊपर की तरफ निकल जाता है। ऐसे ही कई लेवल पीछे भी हैं। अब मार्केट में वही पैटर्न फिर से दोहरा रहा है। मार्केट पहले उस रेंज से बाहर निकलता है जहाँ से काफ़ी छः सात दिन कंसोलिडेट करा था, रेंज से बाहर निकला, ऊपर गया, वापस उसी रेंज के आसपास आके फिर इसने क्लोजिंग दे दी है। अब देखना यह है मंडे के सेशन में कि मार्केट ये जो ग्रीन कैंडल है हमारी, मैं इसे हाईलाइट कर लेता हूँ, ये देखिए ये जो ग्रीन कैंडल बनी है ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो गई है। अब मार्केट अगर इस ग्रीन कैंडल के नीचे निकलता है, ये जो ग्रीन कैंडल के, तो हम फिर से वहीं आ जाएंगे तिरालीस हज़ार सात सौ के आसपास। अगर मार्केट नीचे की तरफ तिरालीस नौ सौ पचपन को ब्रेक करता है मंडे के सेशन में, तो हम आ सकते हैं तिरालीस सात सौ के आसपास तक। और मार्केट अगर इस लेवल के ऊपर निकलता है तो हो सकता है मार्केट धीरे धीरे करके ऊपर की तरफ जाए, यानी कि जो हमारी पहले रेंज बनी हुई थी, मैं फिर से वो रेंज बना के दिखाता हूँ। ये ये जो रेंज थी, हो सकता है मार्केट पहले यहाँ उसने कंसोलिडेट करा था, यहाँ से जैसे ही निकला यहाँ सपोर्ट लेने के लिए आया, अब हो सकता है मार्केट फिर से ऊपर की तरफ धीरे धीरे करके जाता जाता हुआ दिखाई दे आपको। तो नज़र बना के रखना दोस्तों। अब इस बार जब निकलेगा तो मार्केट हो सकता है फिर से पैंतालीस हज़ार के आसपास जा सकता है। चलिए अब हम देख लेते हैं कि मंडे के सेशन में मार्केट को कैसे हम ट्रेड कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं और पाँच मिनट के चार्ट पे। ये देखिए दोस्तों, मैंने कुछ लेवल बना के रखे हुए हैं अपने पहले से ही कि मार्केट मंडे के सेशन में अगर चवालीस हज़ार दो सौ और चवालीस हज़ार तीन सौ पचपन यानी कि इस डेढ़ सौ पॉइंट की रेंज में है, जहां मार्केट ने आज लगभग लगभग ज़्यादा टाइम सस्टेन करा था, रेंज बनाई थी। अगर मार्केट इसी रेंज में ओपन होता है और यहाँ सस्टेन करता है, उसके बाद अगर ऊपर की तरफ निकलता है तीन सौ पचपन तीन सौ छियासठ को क्रॉस करेगा, तो मेरा पहला टारगेट होगा चवालीस हज़ार चार सौ चवालीस का, जो कि कल की क्लोजिंग है, कल की क्लोजिंग के आसपास का, और दूसरा टारगेट होगा चवालीस हज़ार पाँच सौ पचपन का। ऊपर की तरफ मेरे ये दो टारगेट हो सकते हैं। नीचे की तरफ दोस्तों कंडीशन होगी कि जो आज मार्केट ने सुबह के टाइम रेंज बनाई थी और पिछले दो तीन दिन भी हमने लगभग लगभग यही रेंज बनाई है। अगर नीचे की तरफ, इसे पहले मैं थोड़ा सा ऊपर कर लेता हूँ, ये जो रेंज है चवालीस हज़ार अट्ठासी की और नीचे तिरालीस हज़ार नौ सौ अट्ठासी, इस रेंज में अगर मार्केट ओपन होता है, यहाँ कहीं मार्केट ओपन होता है और यहाँ सस्टेन करने के बाद नीचे की तरफ निकलता है और नीचे जैसे ही नौ सौ छियासठ नौ सौ पचपन को ब्रेक करेगा तो नीचे की तरफ हमारे पहले टारगेट निकल के आ सकता है तिरालीस हज़ार आठ सौ अट्ठासी का, और दूसरा जो हमारा टारगेट होगा वो होगा तिरालीस हज़ार सात सौ सतहत्तर का। ये दो टारगेट नीचे की तरफ आ सकते हैं। पहला टारगेट हमारा इस लेवल के आसपास होगा, जो ये ये लेवल है, ये वाला, यहाँ जो मार्केट ने कंसोलिडेट करेगा पहला लेवल ये होगा तिरालीस आठ सौ अट्ठासी का, दूसरा लेवल हमारा ये होगा तिरालीस सात सौ सतहत्तर का। ये दो लेवल नीचे की तरफ देखने के लिए मिल सकते हैं। कंडीशन यही होगी दोस्तों कि मार्केट अगर इस रेंज में खुल के ये जो दो दो सौ वाला लेवल इसे ब्रेक ना करे, इसे ऊपर की तरफ ब्रेकआउट करता है तो ऊपर की तरफ लेवल निकल के आ सकते हैं, और नीचे की तरफ चवालीस हज़ार अट्ठासी को ब्रेक ब्रेक ना करे ऊपर की तरफ, नीचे तरफ निकलता है तो नीचे की तरफ हम ट्रेड देख सकते हैं। ये जो रेंज होगी बीच वाली, इसमें मैं मंडे के साथ में कोई ट्रेड नहीं करूँगा, मैं अपना सेटअप का वेट करूँगा।
तो चलिए दोस्तों, I hope आपको दोनों ही लेवल समझ में आ गए होंगे। इंटरडे पे भी मैंने समझा दिया कि हो सकता है मार्केट यहाँ कंसोलिडेट करने के बाद ये जो रेंज बनाई थी यहाँ कंसोलिडेट करा, उसके बाद ऊपर निकला, फिर यहाँ सपोर्ट लिया। अब हो सकता है मार्केट धीरे धीरे करके ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखाई दे आपको। और डेली चार्ट मैंने दोनों लेवल बता दिए, चवालीस हज़ार दो सौ और चवालीस हज़ार तीन सौ पचपन का ऊपर की तरफ रेंज है और नीचे की तरफ चवालीस हज़ार अट्ठासी और तिरालीस हज़ार नौ सौ छियासठ, ये रेंज नीचे की तरफ होगी। जैसे ही नौ सौ छियासठ नौ सौ पचपन को नीचे ब्रेक करेगा तो हम नीचे की तरफ ट्रेड देख लेंगे। चलिए दोस्तों, मिलते हैं मंडे के सेशन में। धन्यवाद।